दोस्तों नमस्कार, उम्मीद करते हैं बेहतर होंगे। आज 2 अक्टूबर है और हम सब गांधी जी को याद कर रहे हैं, हम सब गांधी जी की फिलॉसफी को याद करते हैं, तो सबको गांधी जयंती की शुभकामनाएं प्यारे भाइयों। तो गांधी जी से जो सबसे बेहतर चीज सीखने का है वो हम लोग को ये सीखने की पेशेंस, जो सबसे ज्यादा एग्जाम में जरूरी होता है हम सबके लिए। तो पेशेंस गांधी जी से हमने सीखा और तमाम चीजें गांधी जी की हर एक एक लाइन हम सबके जीवन में महत्वपूर्ण है, तो हम सबको सीखना है, आगे बढ़ना है। खैर, अब हम आते हैं आज के अपने इस करेंट अफेयर के सत्र की बात करते हैं। तीसरा सीरीज है इस SRS करेंट अफेयर्स बुक की सीरीज में। आपसे किए हुए वादे और आपके तमाम कमेंट्स के बाद हमने इस सीरीज को कंटिन्यू किया है। डेली 10 से 15 मिनट का ही ये सेशन होगा, लेकिन एक चैप्टर उस सेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस किताब का, वो एक चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। इसी घड़ी में, इसी सीरीज में आज का चैप्टर का पॉइंट है भारत रत्न, जो इस किताब के तीसरे पेज पर उपलब्ध है। आपको आपने किताब ले ही लिया होगा, नहीं लिया होगा तो निकटतम बाजार या तमाम ऑनलाइन साइटों से जरूर खरीद लीजिएगा। चलते हैं, समय को ना जाया करते हुए इस करंट अफेयर के सीरीज को शुरुआत करते हैं। लेकिन इसके साथ एक और बात किया, मैंने आपसे कल वादा किया था कि मैं आपको 3-4 प्रश्न डेली लेकर आऊंगा। वो 3-4 प्रश्न आज मैंने डिजाइन करके लाया है आपके कमेंट्स और आपके लाइक और आपके स्नेह भरा कमेंट को देखने के बाद। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। अंतिम में उन क्वेश्चनों को भी करेंगे। हाँ, उन क्वेश्चनों को मैं प्रयास करूंगा SDM Rahul Sinha official group Telegram channel पे प्रोवाइड करा दूंगा, यदि आपको बेहतर लगेगा और आप उस चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। ठीक है, चलते हैं, शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और आज के सेशन में पहले उस चैप्टर की, जिस चैप्टर की बात हम लोग करने जा रहे हैं। भाइयों, मैंने आपसे कहा भारत रत्न, भारत रत्न से हम लोग पूरा डिटेल करेंगे, क्योंकि जरूरी नहीं है कि करंट से क्वेश्चन पूछे, उसके बैकग्राउंड से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। यह भारत का पहला लाइन है, यह भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। यह हम सब जानते हैं कि भारत का जो सबसे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, जो पद्म पुरस्कार के बाद आता है, मतलब उसके ऊपर आता है, वो कौन सा है? भारत रत्न पुरस्कार है। क्यों चर्चाओं में रहा है, इस पर भी हम लोग थोड़ी देर में बात करेंगे। यह मानव प्रयास के किसी क्षेत्र में सर्वोच्च स्थल यानी असाधारण सेवा देने के लिए, है ना, कुछ भी आपको मिलता है तो कुछ ना कुछ आप यूनिक कर रहे होते हैं, अलग कर रहे होते हैं, और भारत रत्न तो भारत के सबसे बड़े पुरस्कारों में से एक है, तो असाधारण सेवा प्रदान करने के क्रम में सीरीज में आपको दिया जाता है। इसे पद्म पुरस्कार से अलग स्तर पर माना जाता है, इसका अलग स्तर है पद्म पुरस्कार से। भारत रत्न के लिए प्रधानमंत्री द्वारा भारत के राष्ट्रपति को सिफारिश की जाती है। प्रधानमंत्री ही इसकी सिफारिश करते हैं, लेकिन भारत के राष्ट्रपति इसको देते हैं। यानी यह पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है प्यारे भाइयों? तो राष्ट्रपति के द्वारा दिया जाता है। The first man of India, जिसको राष्ट्रपति आप कहते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दिया जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला, भारत रत्न पुरस्कार देने की शुरुआत 1954 में हुई, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसकी शुरुआत कब से हुई है? 1954। सबसे पहले किसको मिला है ये भी हम लोग बात करेंगे। ये भी 1954 में ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा सबसे पहली बार दिया गया था, जिसकी चर्चा हम लोग आगे करने वाले हैं।
आइए, 1955 में यह पुरस्कार मरणोपरांत भी दिया जाने लगा, यानी जो लोग मृत्यु को प्राप्त हो चुके थे और उनकी मतलब असाधारण योगदान हमारे समाज में था, उनको भी 1955 के बाद से दिए जाने की शुरुआत कर दिया गया था। 1954 में सिर्फ जीवंत लोगों को दिया जा रहा था, जीवित लोगों को दिया जा रहा था, बल्कि 1955 के बाद मरणोपरांत भी देने की सीरीज को स्टार्ट कर दिया गया। भारत रत्न पुरस्कार का आकार कैसा होता है? तो प्यारे भाई वो पीपल की तरह होता है। कैसा प्यारे भाई? पीपल की तरह होता है। अभी हम आगे दिखाएंगे भी कि किस तरह का है, आपकी किताब में यह चित्र भी दिया हुआ है। पीपल के पत्ते की तरह होता है, ध्यान रखिएगा, पीपल के पत्ते की तरह। खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले प्रथम व्यक्ति सचिन तेंदुलकर हैं। आप जानते हैं कि अभी 2014 में कब मिला है इनको? 2014 में सबसे पहले खेल जगत में और सबसे कम उम्र के भारत रत्न पाने वाले जो व्यक्ति हैं उनका नाम क्या है? सचिन तेंदुलकर है। इनको लेकर काफी न्यूज में चर्चाएं भी रही, तो इनसे भी प्रश्न पूछने की उम्मीदें ध्यान रखिएगा बढ़ जाता है सचिन तेंदुलकर साहब से। आइए आगे देखते हैं, अगले प्रश्नों को देखते हैं। आगे प्रश्नों नहीं बल्कि आगे के लाइनों को हम लोग समझते हैं, पढ़ते हैं। भारत रत्न पाने वाले सबसे पहले व्यक्ति जो है बिहार भारत में वो कौन है? पहले सीवी रमन है, वैज्ञानिक के तौर पर सीवी रमन है, ध्यान रखिएगा। भारत रत्न पुरस्कार सफेद रंग के फीते में पहनाया जाता, फीते में पहनाया जाता है। कैसे? सफेद रंग के फीते में। और आपको पता है कि इसका आकार मतलब भारत, इसका साइन क्या होता है? पीपल का पत्ता होता है, ध्यान रखिएगा। सफेद रंग का फीता और पीपल का पत्ता, ये दोनों प्रश्न आपके एग्जाम में महत्वपूर्ण हो जाता है, ध्यान रखेंगे। आमतौर पर एक वर्ष में 3 भारत रत्न पुरस्कार दिए जाते हैं। मैक्सिमम कितने दिए जाते हैं? 3 दिए जाते हैं, 3 दिए जाते हैं भारत रत्न पुरस्कार, मैक्सिमम 3 दिए जाते हैं। आगे देखते हैं, हालांकि इस वर्ष 2024 में भारत रत्न ने 5 लोगों को, यानी अभी हमने थोड़ा सा लाइन को क्रॉस किया है और 5 लोगों को यह पुरस्कार दिया है। कर्पूरी ठाकुर साहब जो बिहार के ही हैं, लाल कृष्ण आडवाणी जी, MS Swaminathan और PV Narasimha Rao और चौधरी चरण सिंह, 5 लोगों को हमने यह पुरस्कार दिया। हमने नहीं बल्कि हमारे राष्ट्रपति महोदय ने इस पुरस्कार को दिया है 5 लोगों को इस बार। ठीक है, आमतौर पर यह 3 दिया जाता है, लेकिन इस बार कितना दिया गया है 2024 में, तो 5 लोगों को, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है कर्पूरी ठाकुर, जिनसे प्रश्न पूछने की उम्मीद है आपके एग्जाम में सबसे ज्यादा है। तो हमने इसको मेन पेज पे कवर किया है। हालांकि मेन पेज पे कवर क्या किया है, इसके साथ साथ लालकृष्ण आडवाणी, MS Swaminathan और तमाम जो लोग पांचों लोगों को हमने कवर किया है इस किताब में। आ जाइए, लालकृष्ण आडवाणी, MS Swaminathan Bharat Ratna के लिए नामित किया गया है। इसके साथ ही अब तक भारत रत्न पाने वाले कुल संख्या 53 हो गया है। जरा गौर फरमाइएगा, अब तक भारत रत्न टोटल पाने वालों की संख्या 53 हो गया है। कितने? 53। इस अंक को याद रखिएगा, भारत रत्न पाने वालों की बात हो रही है, हमने गैर भारतीयों की बात नहीं की है। 3 ऐसे लोग हैं जिनको 3 गैर भारतीयों को भी पुरस्कार मिला है, ध्यान रखिएगा, गलती नहीं करिएगा, है ना। 3 गैर भारतीयों की भी, तो इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। आइए।
अब हम लोग सीधे चलते हैं किसके ऊपर, तो प्यारे भाई हम लोग कर्पूरी ठाकुर की बात करते हैं, जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण लाइन है हमारे एग्जाम की दृष्टि से, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण लाइन है कर्पूरी ठाकुर साहब। कर्पूरी ठाकुर साहब बिहार के ही थे, आप सबको जानकारी होगी और बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। 24 जनवरी 1924 को बिहार के समस्तीपुर जिले, है ना, कहां पे, पिताझिया नाम है पिताझिया, उसी ग्राम में इनका जन्म हुआ था। ध्यान रखिएगा, समस्तीपुर जिले के पिताझिया में इनका जन्म हुआ था। गांव गोकुल ठाकुर और राम दुलारी देवी के यहां हुआ था। किनके? गोकुल ठाकुर, राम दुलारी देवी, ठीक है ना। निधन इनका 17 फरवरी 1988 को हो गया, ये भी याद रखिएगा। इनका निधन और इनके जन्म से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। ये भारत रत्न पाने वाले, थोड़े से यहां गलत हो गया है, टाइपिंग मिस्टेक है, ध्यान रखिएगा। ये 40वें नहीं बल्कि आपको यहां भी क्या लिखना है, 53वें लिखिए या 49वें लिखिए, है ना। सिर्फ भारतीयों को लिखिएगा तो 53वें लिख सकते हैं आप, यहाँ पे क्या लिख, 49वें लिख सकते हैं भारतीयों को, और उसमें और 3 जोड़ दीजिएगा तो क्या हो जाएगा प्यारे भाई, टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे 49वें होगा, 49th होगा, ध्यान रखिएगा 49th, ठीक है। चलिए, भारत रत्न पाने वाले 15वें एवं बिहार से मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले 15वें एवं बिहार से भारत रत्न पाने वाले चौथे व्यक्ति हैं। यदि आप सिर्फ एक लाइन को देखिएगा तो इसमें तमाम कंट्रोवर्सी है और तमाम कमेंट्स भी इस पर आए हुए थे हमारे विद्यार्थियों के। मैं आपको इसमें स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि कुछ सोर्सों के अकॉर्डिंग भारत रत्न पाने वाले चौथे, बिहार से भारत रत्न पाने वाले चौथे और पांचवें दोनों पे कॉन्फ्लिक्ट है। विधान चंद्र राय, डॉक्टर विधान चंद्र राय जो बाद में बंगाल के सीएम हो गए, उनको लेकर चर्चाएं हैं। उनको लेकर कई सोर्सों ने यह कहा कि ये भारत रत्न पाने वाले बिहारी में काउंट नहीं होते। हालांकि वो बिहार के बांकीपुर में ही उनका जन्म हुआ था। आज के समय में उनके पैतृक गांव की बात करें तो वो बांग्लादेश में पड़ता है। उनकी पिता बंगाल में यानी वेस्ट बंगाल में रहे और उनका जन्म बांकीपुर में हुआ था। बाद में 1901-2 के आसपास उन्होंने बिहार छोड़ के बंगाल के कॉलेज में पढ़ना शुरू कर दिया था। तो इसके लेकर थोड़ी बहुत चर्चाएं हैं, आप ध्यान रखिएगा। किताब में गलत नहीं लिखा हुआ है, बल्कि उन सोर्सों के अकॉर्डिंग इस किताब को देखा गया है। तो आप चौथे या पांचवें आपको जो मानना है आपके एग्जाम के हिसाब से वो मान लीजिएगा। हालांकि यूट्यूब आप गूगल करेंगे तो ज्यादातर आपको पांचवा ही मिलेगा। हमने अपना स्पष्टीकरण दे दिया है। किसी भी तरह के आप कमेंट करने से जरूर बचिएगा, उल्टा सीधा कमेंट नहीं करिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। भारत रत्न पाने वाले 15वें मरणोपरांत पाने वाले 15वें एवं बिहार से भारत रत्न पाने वाले चौथे व्यक्ति हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, 15वें भी ठीक है। आप जानते हैं कि गैर भारतीय 3 है जिनको मिला हुआ है पुरस्कार। कौन से? एक मदर टेरेसा आपको पता है, दूसरे अब्दुल गफ्फार खान और तीसरे का नाम जल्दी से बता देंगे तो नेल्सन मंडेला। 3 लोग हैं। तो हम भारतीयों के तौर पर देखेंगे तो 15वें, गैर भारतीयों को जोड़कर देखेंगे तो 18वें। अब आप इसको ध्यान से रखिएगा और इस लाइन को स्पष्ट मैंने अपने पूरे डिटेल के साथ कर दिया है, कोई इस पे कंफ्लिक्ट नहीं होना चाहिए।
लोकप्रियता के कारण उन्हें जननायक कहा जाता था। उन्होंने 1952 में पहली बार सोशलिस्ट पार्टी के उम्मीदवार के रूप में ताजपुर निर्वाचन से, ये निर्वाचन क्षेत्र पूछा जा सकता है, चुनाव भी है तो ताजपुर निर्वाचन क्षेत्र से पूछा जा सकता है कि सबसे पहले इन्होंने कौन से निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा था। ताजपुर निर्वाचन क्षेत्र से विधानसभा का चुनाव है और ये चुनाव से संबंधित पार्टी, और पिछले बार भी देखा गया है कि कई दफा प्रश्न पूछे जा चुकी हैं। तो रामविलास पासवान जी से प्रश्न पूछा, स्वर्गीय रामविलास पासवान जी से संबंधित प्रश्न पूछा जा चुका है, तो मैं भी इनसे भी प्रश्न पूछने की उम्मीदें बढ़ जाती हैं, ध्यान रखिएगा। कर्पूरी ठाकुर 1970 से 71 और 1977 से 79 तक दो बार बिहार के सीएम रहे हैं। कितने बार? दो बार बिहार के सीएम रहे हैं, ध्यान रखिएगा। 11वें मुख्यमंत्री रहे एवं वर्ष 1967-68 तक बिहार के उप मुख्यमंत्री रहे। इन्होंने उप मुख्यमंत्री का पद भी संभाला है और दो बार मुख्यमंत्री का पद भी संभाला है, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, इसके बाद एक बहुत महत्वपूर्ण आज के डेटों में एक चर्चा है रिजर्वेशन को लेकर जो इनसे संबंधित है। आ जाइए हम लोग इसको भी देख लेते हैं और इसको भी कर लेते हैं। मैंने कोशिश किया है कि आपके जितने डाउट्स हैं उसको क्लियर कर दें। उन्होंने भारत रत्न में पहली बार अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिया था। भारत रत्न में पहली बार अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिया था। उन्होंने 1977 में मुख्यमंत्री बनने के बाद मुंगेरी लाल आयोग, कुछ विद्यार्थियों ने हम लोगों को यह मैसेज किया था मुंगेरी लाल आयोग को लेकर। प्यारे भाइयों, स्टेट का आयोग है मुंगेरी लाल आयोग। यदि आप मंडल कमीशन की बात कर रहे होंगे तो ध्यान रखिएगा, मंडल कमीशन ने 27% आरक्षण की बात की थी, बल्कि मुंगेरी लाल आयोग ने 26% आरक्षण की बात की थी। तो थोड़ा सा अपने आप को यहां से बचिएगा और ध्यान रखिएगा कि ये लाइन गलती ना हो जाए आपसे एग्जाम में। आसपास का डेटा है और आसपास के डेटा में गलती हो सकता है, ध्यान रखिएगा कि पिछड़ों को नौकरियों में आरक्षण मिला था। नौकरियों में आरक्षण की बात मुंगेरी लाल आयोग ने मुख्यमंत्री बनने के बाद मुंगेरी लाल आयोग की सिफारिशों में लागू किया था, ध्यान रखिएगा। और ये बहुत लगातार कंफ्लिक्ट बना हुआ है, तो इससे संबंधित क्वेश्चन पूछने के आसार ज्यादा हैं। और इसमें हम देख रहे हैं कि कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं और कह रहे हैं कि सर हाँ आ जाइए। बड़ आगे हम लोग बढ़ते हैं। वर्ष 1978 में उन्होंने एक अभूतपूर्व आरक्षण मॉडल प्रस्तुत किया जिसमें ओबीसी आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग, इसको ईबीसी कहते हैं आज के डेट में, ये बिहार में है ईबीसी, इसकी then Karpoori Thakur और कर्पूरी ठाकुर जी ही हैं। महिलाओं और उच्च जातियों के बीच आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए विशिष्ट कोटे के साथ 26% आरक्षण आवंटित किया गया। ये मुंगेरी लाल आयोग का भी रिकमेंडेशन था, 26% आयोग। यही मंडल कमीशन यदि आपके दिमाग में आ जा रहा हो तो याद रखिएगा, ओबीसी के लिए मंडल कमीशन ने 27% यानी 27% आरक्षण देने की बात कही है। इसीलिए मैं पूरा स्पष्ट करते हुए आगे बढ़ रहा हूं, ध्यान रखिएगा। आगे आइए, उन्होंने बिहार में उर्दू को दूसरी राजकीय भाषा बनाया। यह भी प्रश्न आपसे इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको ध्यान रखिएगा। उर्दू को क्या बनाया? सेकंड राजकीय भाषा बिहार में इन्होंने ही बनाया था। ठीक है प्यारे भाई, आइए आगे देखते हैं। आगे हमने लगभग लगभग किसके बारे में कर लिया है प्यारे दोस्त, तो हमने पूरा डिटेल कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में कर लिया है और जो भी जहां भी कंफ्लिक्ट था हमने प्रयास किया है अपने बौद्धिक क्षमता से इसको कंप्लीट करने के लिए। आगे जो जो जिन जिन लोगों को मिला महत्वपूर्ण लोग हैं, MS Swaminathan साहब, लाल कृष्ण आडवाणी जी, हम लोग इनके बारे में भी दो दो चार चार लाइन जान लेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा एग्जाम की दृष्टि से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण कर्पूरी ठाकुर जी ही रहेंगे। ठीक है, आइए, MS Swaminathan Bharat में हरित क्रांति के जनक कहे जाते हैं। आप जानते हैं इनका जन्म 7 अगस्त 1925 को तमिलनाडु के कुंभकोणम में हुआ था। मृत्यु 28 सितंबर 2023 को चेन्नई में हुआ। ध्यान रखिएगा 2023 यानी हाल ही में इनकी मृत्यु हुई है। स्वामीनाथन को कई प्रतिष्ठित पुरस्कार प्राप्त हुए, जिनमें शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, ये भी महत्वपूर्ण है, रेमन मैग्सेसे है ना, ये भी चर्चाओं में रहा है, है ना, एवं अल्बर्ट आइंस्टीन विश्व विज्ञान पुरस्कार शामिल है। इसके साथ ही इनको पद्मश्री 1967 तथा पद्म विभूषण 1972, पद्म विभूषण 1989 से भी सम्मानित किया जा चुका है। पद्मश्री, पद्म विभूषण और पद्म विभूषण से इनको सम्मानित किया जा चुका है। आप जानते हैं कि इस साल भी इनको भारत रत्न दिया गया है। 5 लोगों में इनका भी नाम है MS Swaminathan. MS Swaminathan जिनको हरित क्रांति के जनक के तौर पर जाना जाता है, इन्होंने तमाम ऐसे काम किए, खासतौर पे गेहूं के उत्पादन हरियाणा, पंजाब और तमाम क्षेत्रों में बढ़ाने में इन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया है। इन्होंने एक विशिष्ट गेहूं के बीज की प्रजाति कहिए, टाइप्स के ये प्रकार को इन्होंने पहचाना था और उसके बारे में इन्होंने अपने विशेष सुझाव दिए थे और उसके कारण बहुत तेजी से उत्पादन में बढ़ोतरी हुआ था। इसलिए ये महत्वपूर्ण है और आपके एग्जाम में करंट की व्यू से भी और साथ में हो सकता है कि स्टैटिक पर्सन से भी आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए हमने इसको बहुत अच्छे से इस किताब में कवर किया है। आगे देखते हैं लाल कृष्ण आडवाणी साहब। चलिए, लाल कृष्ण आडवाणी भारत रत्न पाने वाले 50वें व्यक्ति, आपको पता होगा। जन्म 8 नवंबर 1927 को कराची, जो अब पाकिस्तान में है, ध्यान रखिएगा। वर्ष 1942 में वे आरएसएस से जुड़े और 1980 में स्थापित भाजपा के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। इनकी आत्मकथा किताब का नाम है my country my life. ये ज्यादा महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। आपसे बहुत चालाकी के साथ ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं, my country my life किसकी जीवनी है, तो लालकृष्ण आडवाणी की। ठीक है, आ जाइए। उन्होंने राम मंदिर के समर्थन में 25 सितंबर 1990 को सोमनाथ से अयोध्या तक रथ यात्रा शुरू की। इसी यात्रा के दौरान 22 अक्टूबर 1990 को समस्तीपुर में गिरफ्तार हुए। यह भी बिहार के लिए चर्चा वाला बात है, यह भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। अप्रैल 1970 में जनसंघ सीट से राज्यसभा के लिए चुनाव लड़े। 2002 से 2004 तक भारत के 7वें उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया इन्होंने। 1998 से 2004 तक भारत के गृह मंत्री रहे। वे 2009 में भाजपा के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार भी रहे हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि मैंने जितना फैक्ट्स बताया वो आपको समझ आया होगा और आपने उसको कवर भी कर लिया होगा। आ जाइए आगे देखते हैं। आगे 1998 से गृह मंत्री रहे यानी होम मिनिस्टर भी रहे हैं। 2009 में भाजपा के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार रहे। 2015 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था इनको। पद्म विभूषण से कब? 2015 में इनको सम्मानित किया गया, ये भी पूछा जा सकता है। समस्तीपुर जिला, पद्म विभूषण, गृह मंत्री का बनना, जनसंघ के किस सीट से चुनाव लड़ा है, यह भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अप्रैल 1970 में जनसंघ से राज्यसभा के लिए चुनाव लड़े थे, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं चौधरी चरण सिंह, ये भी किसानों के सबसे बड़े नेताओं में से एक हैं, मशहूर हैं और इनसे भी प्रश्न आपसे पूछने की उम्मीद बढ़ जाती है क्योंकि चुनाव का दौर चल रहा है।
जन्म 23 दिसंबर 1902 को उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के नूरपुर में जाट किसान परिवार में हुआ था। इनकी जयंती 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाई जाती है। किसान दिवस के रूप में चौधरी चरण सिंह जी की जयंती को मनाया जाता है। आगे हम लोग अगले पेज को चलेंगे और लगभग आज के भारत रत्न से सारे महत्वपूर्ण फैक्ट्स को कर लेंगे। फिर आपसे मैं एक हिदायत देता हूं, किसी भी तथ्यात्मक पहलू पे कोई भी कंट्रोवर्सी हो तो आप प्रेम पूर्वक शब्दों में कमेंट में जरूर बता दीजिएगा, लेकिन हमने पूरा अपने बौद्धिक क्षमताओं से प्रयास किया है कि कोई भी कंट्रोवर्सी किसी भी लाइन में न रहे। चलिए और आगे ये रहा, इसको भी हम लोग कर लेते हैं। फिर पद्म पुरस्कार कल कवर कर लेंगे यदि आप चाहेंगे तो। चौधरी चरण सिंह जी की कहानी हम लोग कर रहे थे। 29 मई 1987 को इनकी मृत्यु हुई। सर्वप्रथम 1937 में छपरौली से उत्तर प्रदेश विधानसभा, ध्यान रखिएगा ये लाइन पूछा जा सकता है कौन से उत्तर प्रदेश विधानसभा से चुनाव लड़े थे, छपरौली से। ये आपके एग्जाम के व्यू से महत्वपूर्ण है क्योंकि इलेक्शन आप करीब है। 1979 में 1980 तक भारत के पांचवें प्रधानमंत्री रहे, यह भी प्रश्न पूछा जा सकता है। प्रधानमंत्री का टेन्योर और कौन से नंबर के प्रधानमंत्री रहे हैं यह भी पूछा जा सकता है। वे 1967 से 68 तक दोबारा 1970 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री 1970 में बने थे, 1967-68 तक भी रहे हैं। इनके समाधि स्थल को किसान घाट के रूप में जाना जाता है, यह भी महत्वपूर्ण लाइन है। इनके समाधि स्थल को किसान घाट के रूप में जाना जाता है। हम चौधरी चरण सिंह जी की बात कर रहे थे। आगे आते हैं पीवी नरसिम्हा राव, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। 28 जून 1921 को वर्तमान तेलंगाना यानी अब तब के हैदराबाद के वारंगल जिले के लेकपल्ली गांव में हुआ था इनका जन्म। ठीक है, पीवी नरसिम्हा राव। आइए अब हम लोग आगे देखते हैं, पीवी नरसिम्हा राव को भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स को कवर कर लेते हैं। इनका पूरा नाम पामुलापति वेंकट नरसिम्हा राव है। पूरा नाम ध्यान रखिएगा, पामुलपति वेंकट नरसिम्हा राव है। नाम तो बड़ा है लेकिन याद जरूर कर लीजिएगा, इससे प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। आगे देखते हैं, वर्ष 1991 से 1996 तक वे भारत के नौवें प्रधानमंत्री। ध्यान रखिएगा ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, नौवें प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए थे। इन्होंने भारत के रक्षा मंत्री, विदेश मंत्री, गृह मंत्री के रूप में भी कार्य किया है। देखिए, defence minister, foreign minister, home minister, ये तीनों पद इन्होंने संभाला है। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, निम्न में से कौन से एक ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने गृह मंत्री, रक्षा मंत्री और साथ में विदेश मंत्री का भी पद भी संभाला है, मतलब साथ में नहीं संभाला है बल्कि रह चुके हैं, तो वो कौन है? ध्यान रखिएगा, कौन बताइए? पीवी नरसिम्हा राव, ध्यान रखेंगे। वे 1971 से 1973 तक आंध्र प्रदेश के चौथे मुख्यमंत्री भी रहे हैं। 73वें एवं 74वें संवैधानिक संशोधन अधिनियम का कार्यान्वयन पीवी नरसिम्हा राव के कार्यकाल के दौरान ही हुए हैं। ये 73वां और ये 74वां, ये दोनों याद कर लीजिएगा। 1992-93 है का वो टेन्योर था। 73वां 74वां पंचायती राज के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है और इससे प्रश्न आप देखे होंगे कि पॉलिटी में भी अक्सर पूछा जाता है, तो इस करंट को पॉलिटी से कनेक्ट करके देख लीजिएगा, प्रश्न पूछने के आसार यहां से बढ़ जा रहे हैं। जरूरी नहीं कि करंट से पूछे, स्टैटिक पोर्शन से भी पूछ सकता है और आप इसके लिए थोड़ा सावधान रहिएगा। करेंट अफेयर पढ़ने का यही तरीका होता है कि आप जब करंट पढ़ रहे हो तो इसके स्टैटिक पोर्शन को भी कनेक्ट कर लीजिएगा।
आ जाइए, हमने कवर कर लिया है जो चैप्टर था भारत रत्न, पूरा इस किताब से कवर कर लिया। अब हम लोग इससे प्रश्नों की बारी है, इस प्रश्नों को जल्दी से कवर कर लेते हैं 2 मिनट में। पहला प्रश्न है, भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले सबसे युवा व्यक्ति कौन थे? सबसे युवा व्यक्ति कौन थे? जल्दी से जवाब दीजिएगा। Doctor CV Raman, Sachin Tendulkar, doctor Sarvepalli Radhakrishnan और मदर टेरेसा। मैंने उम्मीद किया, कोशिश किया है कि इनके पूरे डिटेल को लिख दें और पूरा डिटेल लिखने का मैंने प्रयास भी किया है। चलिए, ओहो, ए आंसर तो आप सब जानते हैं सचिन तेंदुलकर होगा। सचिन तेंदुलकर जी का उम्र कितना है? 40 साल। क्रिकेट के क्षेत्र में इनको मिला है। मिला कब है? 2014 में मिला है। इनकी उम्र 40 वर्ष है, मैंने बताया है। इसके पहले और 3 गैर भारतीयों को यह भारत रत्न पुरस्कार मिल चुका है। 1980 में मदर टेरेसा जी, अब्दुल गफ्फार खान जो पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं 1987 में, नेल्सन मंडेला जो दक्षिण अफ्रीका से ताल्लुकात रखते हैं 1990 में। इन तीनों गैर भारतीयों को भी इसके पहले भारत रत्न पुरस्कार मिल चुका है। एक्स्ट्रा मैंने पॉइंट नोट में डाल दिया है, हो सकता है कि आपके एग्जाम में यह भी प्रश्न पूछ दे। आगे चलते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। दूसरा प्रश्न आपके एग्जाम में क्या हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न आपके एग्जाम में हो सकता है। ये 8 नंबर हटा दीजिएगा, कोई नंबर की सीरीज नहीं है। अब आइए, 1954 में भारत रत्न के पहले प्राप्तकर्ता कौन थे? हमने कहा कि भारत रत्न देने की शुरुआत इसी लाइन में जब हम पढ़ रहे थे तो आपसे बताया था कि सबसे पहले 1954 में हुआ था स्टार्ट, और सबसे उस वक्त के तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे? हमारे डॉक्टर राजेंद्र बाबू थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, और उन्होंने ही सबसे पहले भारत रत्न 3 लोगों को दिया था। इसमें doctor Sarvepalli Radhakrishnan, doctor CV Raman और चक्रवर्ती सी राजगोपालाचारी, इन तीनों लोगों को सबसे पहले 1954 में पुरस्कार दिया गया था। 3 लोगों को भारत रत्न दिया गया था, किसके द्वारा? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं जो आज के सेशन का अंतिम प्रश्न होगा। MS Swaminathan, अभी हम लोगों ने इनसे संबंधित जानकारी ली है, किनको पुरस्कार मिला है? भारत रत्न। पद्म विभूषण भी मिला हुआ है, कई पुरस्कार इनको मिला हुआ है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, ये तमाम पुरस्कार इनको मिला हुआ है MS Swaminathan साहब को। अब इनके बारे में, MS Swaminathan ने खाद्य उत्पादन में क्या महत्वपूर्ण योगदान दिया? गेहूं और चावल की उच्च उपज देने वाली किस्में पेश की, नई कृषि मशीनरी विकसित की, वैश्विक व्यापार समझौते स्थापित किए, विशेष रूप से जैविक खेती को बढ़ावा दिया। यदि इन चारों में से आपसे प्रश्न पूछा जाए तो आप इसका जवाब क्या देंगे? जल्दी जवाब दीजिएगा। क्या जवाब होगा प्यारे भाई? मैंने आपसे बात करते हुए, चर्चा करते हुए ये बताया था स्वामीनाथन जी के बारे में, गेहूं और चावल इन दोनों की विशेष क्या क्या था, उच्च उपज देने वाली किस्मों को पेश किया था और इसको इन्होंने पहचान किया था। खासतौर पे गेहूं सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण रहा, जो हरियाणा या पंजाब, इन तमाम क्षेत्रों में इसके उत्पादन को एकदम से तेजी से बढ़ा दिया था, ग्राफ को, उत्पादन के ग्राफ को आगे बढ़ा दिया था। चलिए इसी के साथ हम आज के इस सेशन से विदा लेते हैं। धन्यवाद। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जैसा आपको सेशन लगे जरूर बताइएगा, तो इस सेशन को हम लोग कंटिन्यू करेंगे।
उम्मीद करते हैं कि एग्जाम आ रहा है और आप स्वस्थ मस्त होकर खूब अच्छे से मेहनत कर रहे होंगे। यदि आपका और कोई विचार हो, कोई सुझाव हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और सेशन अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा ताकि इस सेशन को हम कंटिन्यू कर सकें। धन्यवाद, फिर मिलते हैं आपसे अगली सीरीज में, करंट अफेयर की सीरीज में।